Hi everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम एक बार फिर से बात करेंगे Ashneer Grover की, जिन्होंने BharatPe के Q1 के रिजल्ट्स के बाद जो इनके CEO हैं Suhail Sameer और जो Chairman हैं Rajnish Kumar, उनको criticise करते हुए बोला है कि भाई अब तुम्हें मेरे बिना कंपनी चलाने में नानी याद आएगी। तो इस टॉपिक को हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर बात की जाए कि अभी तक इस कहानी में क्या हुआ है, तो 2022 अभी तक Ashneer Grover के लिए बहुत ही खराब रहा है और इन्होंने अर्श से फर्श का सफर तय किया है। पिछले तीन महीनों में इनकी जिंदगी कंप्लीटली बदल चुकी है। जहां जनवरी के शुरू में एक वीडियो क्लिप बाहर आई थी जिसमें कि एक कोटक महिंद्रा बैंक के एम्प्लॉय के साथ लड़ रहे थे, तो वहां से कहानी शुरू हुई थी। लेकिन फर्स्ट मार्च को ये कहानी इतनी बिगड़ गई कि इनको BharatPe के सभी पदों से निकाल दिया गया। यानी कि जिस कंपनी को इन्होंने फाउंड किया था, बिल्ड किया था, उसके सभी पदों से इनको निकाल दिया गया। और अगर आप इसको डिटेल में समझना चाहते हैं तो मैंने इस टॉपिक पे काफी सारे वीडियो बनाए हैं, आप इनको देख सकते हैं, मेरे चैनल पे अवेलेबल है, जहां पे मैंने इन टॉपिक्स को डिटेल में एक्सप्लेन किया है। और अब अगर बात की जाए इस कहानी में लेटेस्ट अपडेट की, तो Ashneer Grover ने आज यानी कि सेवन्थ अप्रैल को सुबह एक ट्वीट किया था जिसमें इन्होंने Suhail Sameer जो कि BharatPe के CEO हैं और Rajnish Kumar जो BharatPe के बोर्ड में Chairman हैं, उनका मजाक उड़ाते हुए बोला कि भाई मैंने सुना है फर्स्ट क्वार्टर के रिजल्ट आए हैं BharatPe के और इस क्वार्टर में आपने maximum cash burn किया है, आपकी degrowth दिखाई दे रही है। उसके बाद इन्होंने बोला कि भाई Chaabi chheenna और hatti chalana दो अलग अलग स्किल हैं। उसका मतलब यह है कि भाई आपने मुझे तो कंपनी से निकाल दिया, मेरे हाथ से आपने कंपनी की चाबी छीन ली, लेकिन बिजनेस चलाना आप बहुत ही डिफरेंट स्किल है और आप मेरे बिना बिजनेस नहीं चला पाएंगे। इसके बाद इन्होंने बोला है कि अब आपको नानी याद आएगी, यानी कि जो मेरा कंट्रीब्यूशन था बिजनेस में अब आपको पता लगेगा उसके बारे में, क्योंकि जब आप मेरे बिना ये बिजनेस चलाएंगे तो इस तरह के क्वार्टर आपको देखने को मिल सकते हैं। इसके बाद इन्होंने बोला है कि markets are the ultimate test and truth, यानी कि मार्केट जो भी अल्टीमेट टेस्ट है वो आपका लेगी और जो भी सच्चाई है वो सामने आएगी। BharatPe ने पिछले महीने Ashneer Grover को इनके सभी पदों से निकाल दिया था जब उन्होंने एक थर्ड पार्टी ऑडिट में पाया था कि गवर्नेंस लैप्सेस पाए गए हैं कंपनी में, तो सबसे पहले इनकी वाइफ को निकाला गया और उसके कुछ दिनों बाद Ashneer Grover को भी निकाल दिया गया था। हालांकि Ashneer Grover ने जो जनवरी से छुट्टियों पे चल रहे थे, उन्होंने बोला था कि जो Sameer Suhail हैं जो कंपनी के CEO हैं, इन्होंने इन्वेस्टर की साइड ली है और इनको निकालने में हेल्प करी है। हालांकि Sameer Suhail ने अभी कुछ दिन पहले इंटरव्यू में बोला था कि मैंने वही किया जो इन्वेस्टर्स के लिए राइट था और जो कंपनी के लिए सही था और यही काम करने के लिए मैं यहाँ पे अवेलेबल हूँ। उन्होंने कहा कि Ashneer Grover डेफिनेटली मेरे बहुत ही क्लोज फ्रेंड है, लेकिन मैं यहाँ पे दोस्तियां निभाने नहीं आया, मैंने वही किया जिस काम के लिए मेरे को हायर किया गया या जो मेरी जॉब है।
इसके अलावा अगर बात की जाए कि भाई Ashneer Grover इतने फेमस क्यों हैं, तो Ashneer Grover फेमस हुए थे जब इनको एक रियलिटी जो शो है Shark Tank इंडिया, उसमें एक जज की तरह अपॉइंट किया गया था छह अन्य जज के साथ। और इस रियलिटी शो में जो एंटरप्रेन्योर होते हैं नए नए, वो अपने जो शार्क्स होते हैं, जिसमें कि Ashneer Grover भी एक शार्क्स थे, उनको अपने बिजनेस आइडिया शेयर करते हैं और उनसे इन्वेस्टमेंट की मांग करते हैं इक्विटी के बदले में। तो इस शो पे जो Ashneer Grover हैं वो मोस्ट पॉपुलर जज थे, क्योंकि इनकी काफी सारी पंच लाइन और कमेंट्स थे जिनके ऊपर की सोशल मीडिया पे मीम्स भी बने हैं। ये काफी बार बहुत ही ज्यादा नेगेटिव रिमार्क्स देते थे शो पे। एक बार तो इन्होंने एक जो एंटरप्रेन्योर थे उनको बोला था कि भाई जो आपका आइडिया, इससे घटिया आइडिया मैंने कभी नहीं देखा है, और उनका बहुत ही बुरी तरह से उनको डिमोटिवेट किया था। और इनकी एक पॉपुलर लाइन थी इनके शो पे जब ये बोलते थे कि ये सब दोगलापन है, यानी कि ये सब हिपोक्रेसी है, तो ये काफी जगह पे मीम में यूज की जाती है। तो इस वजह से ये पीछे काफी फेमस हुए थे। लेकिन जनवरी के बाद जब BharatPe वाला एपिसोड हुआ तो ये अलग तरह से फेमस हुए, यानी कि इनकी जिंदगी कंप्लीटली पलट चुकी है तब से। इसके अलावा अगर क्विकली आप समझना चाहते हैं कि इस साल में Ashneer Grover के साथ क्या-क्या हुआ है, इसके लिए आप मेरे वीडियो भी देख सकते हैं। लेकिन अगर हम क्विकली समराइज करें तो फिफ्थ जनवरी को एक अननोन ट्विटर यूजर ने एक क्लिप को लीक किया था जिसमें कि Ashneer Grover एक कोटक महिंद्रा बैंक के एम्प्लॉय को नायका के आईपीओ की फंडिंग को लेकर के बहुत ही गुस्सा हो रहे थे, उनको थ्रेट कर रहे थे और उनको गालियां दे रहे थे। और हालांकि अगले दिन 6 जनवरी को Ashneer Grover ने कहा था कि ये जो क्लिप है ये फेक है, लेकिन एट्थ जनवरी को इन्होंने जो इसका ट्वीट था उसको हटा लिया था और उन्होंने बोला था कि भाई ओरिजिनल ट्वीट जो अननोन यूजर ने किया था वही हटाया जा चुका है, तो अब मेरे ट्वीट का क्या महत्व बनता है। इसके बाद इनको छुट्टियों में भेज दिया गया था जनवरी में ही, और उसके बाद पता लगा कि जब एक थर्ड पार्टी ऑडिट कराया गया, इंडिपेंडेंट ऑडिट कराया गया, तो वहां पे पता लगा कि जो इनकी वाइफ हैं माधुरी जैन, जो हेड ऑफ कंट्रोल थी, वो कुछ फाइनेंशियल फ्रॉड में इन्वॉल्व थी, ये कुछ फेक वेंडर पेमेंट कर रहे थे। इसके अलावा कुछ रिक्रूटमेंट जब एम्प्लॉय की कर रहे थे तो उसमें फेक कंपनीज इन्होंने बनाई हुई थी जिनको पेमेंट जा रही थी। तो इन सब के चलते फाइनली 1 मार्च को Ashneer Grover और इससे कुछ दिन पहले 23 फरवरी को जो इनकी वाइफ हैं माधुरी जैन, उन उनको भी निकाल दिया था। दोनों दोनों यानी कि हस्बैंड वाइफ को, जो कि Ashneer Grover जिस कंपनी के फाउंडर थे, उस कंपनी से निकाल दिया गया था। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपने कुछ नया जाना होगा। Thanks so much for watching the video and God bless you all.